गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम लोग एक्सरसाइज को करेंगे। पिछले क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था ए की मात्रा तो उसी चैप्टर का कुछ एक्सरसाइज दिया हुआ है यहाँ पे। देखिए, पिक्चर देख के आपको क्या करना है, कौन सा शब्द है वो लिखना है है ना? किस चीज़ का फोटो है उसको लिख देना है। तो देखिए ये क्या है, कैरम है। तो कैरम को कैसे लिखेंगे, कपर कैरम, कैरम, ठीक है। ये बैल है, यहाँ बैल लिख दिए। ये यहाँ हाथ में क्या लिए हुए है, थैला लिए हुए है ना, तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, थैला लिखेंगे। फिर यहाँ नया लिखेंगे। ये है आपका गैस, फिर ये रहा पैर, कैमरा, पैरासूट, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब नीचे आते हैं, ए की मात्रा लगाकर ठीक शब्द बनाओ, यानी कि ये जो शब्द दिया हुआ है इसमें ए की मात्रा लगा देना है, ठीक है। तो देखिए बल, बल तो है नहीं इसमें, तो ए की मात्रा है ही नहीं, तो इसमें हम क्या लगाएंगे, बैल। फिर क्या लगाएंगे, सर पे सैर, मला मैला, पदल पपरदुल पैदल पैदल, सतान शैतान, यहाँ नैतिक, बैलगाड़ी, नैनीताल, कैद खाना, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, वर्ण और ए की मात्रा जोड़कर शब्द बनाइए, यानी कि इसमें वर्ण और ए की मात्रा अलग अलग दिए हुए हैं, इसको हम जोड़ के क्या करेंगे, शब्द बनाएंगे। तो देखिए शब्द कैसे बनाएंगे, प जोड़ ए जोड़ र क्या होगा, पैर। म जोड़ ए जोड़ ल जोड़ आकार मैला, म जोड़ ए जोड़ द जोड़ आकार जोड़ न मैदान, ठीक है। यहाँ देखिए वैसे ही त जोड़ ए जोड़ र जोड़ आकार जोड़ क तैराक, क जोड़ ए जोड़ द जोड़ ख जोड़ आकार जोड़ न जोड़ आकार कैद खाना, ब, ब जोड़ ए जोड़ ल बैल, ग जोड़ आकार र जोड़ ई बैलगाड़ी, ठीक है। अब देखिए खाली जगह को भरिए, इसमें दो शब्द दिए हुए हैं जिसमें आपको क्या करना है, दोनों में से जो सही होगा उसको यहाँ पे भर देना है। तो कैसे करेंगे, देखिए एक डैश पेड़ पर बैठी थी, कौन बैठी थी, चैना या फिर मैना। तो पेड़ पर मैना बैठती है, पेड़ पर कोई भी चिड़िया ही बैठेगी ना, तो मैना बैठती है, इसलिए क्या लिखेंगे यहाँ पे, मैना। अब देखिए कै ल कर लास कैलाश पैदल डैश करने जाता है, बैर, बैर तो यहाँ होगा नहीं, बैर कोई शब्द है ही नहीं यहाँ पे, इसके लिए सुटेबल है ही नहीं बैर। सैर, सैर का मतलब होता है घूमने जाना। तो कैलाश क्या करता है, पैदल घूमने जाता है, आप लोग भी जाते होंगे। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, सैर लिखेंगे। ग नंबर देखिए, हैदर डैश में बैठकर नदी पार गया। हैदर जो है किसमें बैठ के नदी पार गया, तो नया में, नाव में ही ना बैठ के कोई नदी पार करेगा, या फिर गया में, गाय चलेगा क्या पानी में, नहीं ना। तो यहाँ क्या होगा, नया होगा। यहाँ क्या लिखेंगे, नया में बैठकर नदी पार गया। अब देखिए यहाँ पे डैश खेत में हल चलाते हैं, तो कौन हल चलाते हैं, हम लोग कहानी में भी पढ़े थे ना कि कौन हल चलाते हैं, तो बैल हल चलाते हैं, और बैल किसान के साथी भी होते हैं। तो क्या करेंगे, खेत की जुताई भी करते हैं बैल। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, बैल खेत में हल चलाते हैं। ठीक है, ये एक्सरसाइज कंप्लीट हो गया। अब आप लोग इसको क्या करिए, अपना बुक निकालिए, पेज नंबर ट्वेंटी एट निकालिए और जैसे जैसे लिखा गया है वैसे वैसे देख के इसको क्या करिए, भरिए। ठीक है ना, और इसको याद करिए, पढ़िए ज़ोर ज़ोर से। और नेक्स्ट डे हम लोग ओ की मात्रा पढ़ेंगे। ठीक है, thank you.